ठीक है, आपको एक रुपया नहीं रिसीव हुआ, आपने एंट्री की, गुड्स बेची है, सर्विस आपने एंट्री की, डेटर डैबिट, चलो, गुड्स बेची है, सेल क्रेडिट पचास रुपय, और कुछ भी नहीं आया, तो, ये पचास क्या आपका, रिसीवेबल, हम हम यहीं कह रहे हैं कि PNL तक आति आता है यह शेल गुडती यह इसको रिवर्स करो ऐसे ही इसे ही इंकम सिर्फ इन्वेस्मेंट इंकम सिंगल बनाते हैं आपने शेर्स खरीदे उन पर डीविडेंट आया डीविडेंट इंकम अभी अभी आपने कमा लिया है आया नहीं है दस रुपे तो सारे का सारा क्लोजिंग में क्या ए? डिसीवेबल तो क्या है? इनकम है नोन कैश है कैश फ्लो में इस दस को लेना चाहिए? नहीं इसको उल्टा देते हैं आफ ये नहीं कुछ आ भी किया है कितना आगे ज़िए 7 रुपे आ गए है तीन अभी नहीं आए तीन आएबल हैं साथ आगे हैं तीन आएबल हैं तो आपको जी दस की इंकम उल्टा दो साथ का कैश लो यही तो कर रहे हैं यही कर रहे हैं ठीक है यहां कुछ नहीं है इसकी बात करो समझ आगी है अच्छा ओके हां जी इधर थे हम लंब तो अच्छा एक Спांड में उसे वैसे मैंने इस सवाल के बाद भी एक सवाल प्लuciones किया हुआ ता हुआ आच्या एक चोटा सा काम करके सवाल होँख में दे सकता हुआ है जल्दी करो यह मुकौाँ मुकौाँ को इसमेंसे क्या निकलना कोई कैश निकलना रिसीवे बल रेसीवे बल इसलिए कोई कैश नहीं नहीं चलो आगे चलो आगे चलो किह दर 200 किदे ये कुछ प्रीमियम में भी आया हुआ हमें इससे क्या क्या जी शेयर इशूड या कैपिटल रेज कुछ भी कर दें क्याश रिसीव दोसो जमा कि वर्किंग नंबर और वर्किंग नंबर उसके बाद और तोड़ा पला हो जाए इदर अभी तबाहिया है क्योंकि अभी इदर भी नहीं है और हो सकता है डिवीडेंट भी हो सuwाग примल को तो डिवीडेंट तो जीरो कर लेंगे लेकिन सवाल और ये ए इंडे करेंगे इसमें दो गैना इंड बे सवाल चुप है तो dividend तो zero ले सकते हैं लेकिन सवाल चुप है तो retained earnings को zero नहीं ले सकते retained earnings में change भी आ रहा है year उन्होंने profit कमाया होगा या loss कमाया होगा okay zero नहीं हो सकता आगे बढ़ो इसके बारे में किदर यह debit यह कब debit होता है जब asset became revalued अब asset bickay revalued तब भी entry होती है revalued surplus debit retained earnings credit और अगर incremental debit के entry है तो भी यह होती है revalued surplus debit retained earnings credit तो फर्क नहीं पड़ता ठीक है तो 30 का जो यह debit है यह और कुछ नहीं credit ही हो सकता है इदर ठीक है ओके तो यह कहां से आया working 9 से और यह कहां गया retained earnings में लेकि यहां पर हमने balancing निकाला था तो इसे दोनों जगा लिख दिया अब यह तो हो गया इसमें अभी मुझे शक है सवाल पूरा करनूं एक बार कहीं से dividend वग़रा ना मिला तो dividend zero कर लेंगे और फिर tax नहीं है इसमें यह को सवाल है एक और सवाल है उसके अंदर पैट निकलेगा फिर टेक्स अलग से निकलेगा टेक्स के लेजर से फिर पीबीटी भी आपको बनाना पड़ेगा वह मजा आएगा चीक है ओके जी नेक्स्ट किदर इदर ओमई गॉड़ इदर आने का मतलब क्या है कोई कैश पेक या यह निके लोन कम हुआ है तो लोन रीपेड अबर किन नंबर और यह मुस्ट के नंबर असान भी होते हैं जी कितना रीपेड है कैश आउट फ्लोग ठीक है सित्लों यह ऌगते से यह वी हो गया यह नंकेन और यह न का रहिए कि अपर्यवफ लगा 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 के दोदि criteria this and this interest expense reverse cash interest paid cash paid record ठीक है ना तो reverse करो interest expense profit तक काते आते add हो चुका तो less करें यह ए लेस्स हो एंटरस्ट expense को तो पहले का है interest expense Tax नहीं ना ठीक है तो profit तक काते आते less हो चुका है add कर दो और खीर ही पड़ी है तो आज निल्काल निममरों की मुफ्ट क नम्रों की कोई एक दो चीजे ना निकलिय उन्त्राश्ट पेंस तो निकलने वाली चीज थी असानी से गेर लाँ सब्सक्राइब निकलने वाली चीज डिस्पोदल का काउंट हो गया जी पूरा कर दिया था इसको ये अज्जस्मेंट और इसके लावा वरकिंग 13 के बाद वो 14 नीचे ही हो गई थी चलो और 15 ये पड़ी है इसमें भी जो एंट्री थी वो कर दिया आपने वो तो अगला मैंने सब समझाने के लिए किया था ये तोड़ी करने आपने अब सारा सवाल हो गया है सारा सवाल हो गया है कहीं को जिकर डिविडेंट का तो खुद से नहीं अज्यूम कर लेना क्योंकि देखो ना इस लेजर को बैलेंस करो तो किस तरह बैलेंस आ रहा है क्रेट साइड पर तो वो क्या होगा फिर अब खुद से इसको अज्यूम नही कर लेना कोई चीज अब ये इदर बैलेंस होता तो हम सोचते डिविडेंट तो नहीं है कहीं लेकिन सवाल में नहीं बताया तो डिविडेंट जीरो है तो बैलेंसिंग फिगर क्या आ गई वन अब ये वन फॉर्टी पैट भी है और चुके सवाल के अंदर टैक्स गिवन नही है लेकिन किसी अगले सवाल की त्यारी के लिए मैं बताता चलूं कि हमने जो पैट निकाला है वर्किंग नंबर कौन सी है कितना निकाला जी ये पीबीटी नहीं होता असल में तो टैक्स एक्सपैंस जो है वो अगर सवाल मिसाल के तौर पे होता तीस रुपे तो पिर होकर पहुंचता है ना हम इसको बैलेंसिंग निकालते है ठीक है जी प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना अब यह जाता स्टार्टिंग में और यह होता अब मामला क्या हुआ इस सवाल में टैक्स कोई नहीं था इसलिए ये 140 ही किसी और सवाल की त्यारी की हमने ठीक है तो 140 क स्टार्टिंग पॉइंट भी वन 40 आ गया वर्किंग नंबर 8 में आपने निकाला तो जी सवाल तो खत्म हो गया चलो करवा दो बैलेंस पर यह ना को बैलेंस नहीं हुआ जीरो जी 348 पॉजिटिव 555 नेगिटिव 240 पॉजिटिव किदर देखो पॉजिटिव 345 नेगिटिव 555 पॉजिटिव 240 33 प्लस करें 20 आंसर इस चलो अब यहाथ इदर रहने देना और घर आ जाना परचे के अंदर मैं आप देख लिया मैं कहा कि गलत नहों गया जी अब आपने यहाथ परचे में इस पर रख लेने और यह लिखकर हाथ यही रहने देना खुद घर आ जाना परचे में हाथ छोड़ाना ठीक है मतलब अगर बैलेंस ना हो तो सिर्फ एक दवर टोटल देखना ना समझे में आए तो तवा करना खुशी खुशी आगे जाना यह पेपर में साफ अब यह यह वाला सवाल आपको पास करवा चुका है पेपर के अंदर आगे चले जाना ठीक है यार इस सवाल को देखें पिर जरा में क्या मसला है इसमें देखें जरा आप मैंने वैसे यह प्लैन नहीं किया वा था मैंने तो कुछ और ही करना था जरा मैं इसको देख लेता हूँ इसमें है क्या मिलके पढ़ते है ठीक है अगर आपके करने वाला हुआ कर लेना ना तरीके से दिया हो सकता है वो तर्तीब सिखानी है ठीक है तो उसके बाद पिर ये मैतट खतम मेरी तरह से फिर सवाल हम करते रहेंगे जब तक क्लासें चलती रहेंगी कभी टेस्ट में देगे कभी कुछ करके लेकिन इसके अंदर फिर अब काफी हद तक कंफर्टेबल हुएं इसके अंदर ये सबसे मुझे सवाल मेरे पास तो यही है जी तस्रीर गेंच नहीं है सौरी बाद में बाद में बाद में ठीक है इधर या आ नईदा से कहें लेना कोई मसला अच्छा बच्छो डिक्वार्मेंट है अगले सवाल की जो हो कि आपका हो सकता है हो जाए हो सकता ना भी हो देखने लगा हूं मैं ठीक है इंशालला होगा अल्ला ने चाहा तो अब देखो ये मुझे तो कॉन्टेंस है कि 60-70% हो जाएगा ठीक है दो मिनिट में पढ़ूँगा मैं अच्छा बीस से पहले नहीं उड़ना और क्लास आज इंशालला शुरू करेंगे हम दो बीस पे भाई ने कहा था कि नहीं दो बीस से पहले ना आया करें ठीक है दो बीस से तीन पच्छपन क्या तो रोजी होती कल भी होई थी आसे ना करो यार बेटा और सब्जेक्ट तो होते हैं तो मैंने घर पे पढ़ने वाला काम अब ये इतफाक से एक सवाल चला जाएगा और वैसे भी कमफरडेवल हो गया है आज कल आपने बाकी सब काम चोड़े होने चाहिए आपको पढ़ाई करें हर पेपर को हर सब्जेक्ट को आप दो दो घंटे एक्स्ट्रा दें कोई नहीं सब क्योंकि इस वक्त नहीं चोड़ना चीज़ें पूरी कर रहे ना इसको बिलकुल नहीं चोड़ना जैसे का है आखरी महीने के थोड़ी एफ़र्ट है कल आफ करूंगा आप कर्मेंट है ऐसे सेट्मेंट ऑफ कैशलो बनाओ फॉर दा येर तीस जून इकीस अब बैलेंस शीट गिवन है ऑपरेटिंग फिक्स एसेड वही पीपी लेस्ट अलग दे दिया तो आप अलग कर लेना मेरा मश्वरा है कैपिल वर्किंग प्रॉग्रेस है वह इसका लेजर बना लेना बस यह ना इसको ऑपनिंग आ रहा है कोई ना क्लोजिंग आ रहा है येस तो इसके मतलब इसमें से भी क्या होगा एडिशन हो सकता है यहां पर आगे जाकर कहा दे कि कुछ एक सीड़वज आईपी में से कैप लेकिन मैं यह चाहता हूं कि एक स्टेप आगे चल रहे हूं मतलब आगी एक चीज डिसकस नहीं हो यह तो खुद से सोचकर कैसे ट्रीट करना कर जाएं यह थोड़ा कॉंफिडेंस देगा आपको इन्वेंटरी में आ रहा है मतलब इंश्वेंस क्लेम है पिछले साल था इस साल नहीं है मतलब यह कैश इस साल आ गया होगा एडवांस टू सप्लायर है यह क्या मुसीबत है यह है राइट टू रिसीव राइट टू रिसीव गोड़ इन फ्यूचर ओके तो अगर आपने इ दिया हो अगर वहांस तो पैसे बढ़ जाएंगे ये cash and bank balances डिफ्रेंट चीजे आई थोड़ी से शेयर कैपिटल ओमाई गॉड शेयर डिसकाउंट है लेकिन उसने जबरदस्ती इसी equity side को पर शो किया और शो करके इसको negative sign कर दिया अब मेरा मश्वरा ये है कि आप शेयर डिसकाउंट को return डरने इसके साथ कठा बना या अलग करा लेना अलग करना अलग करना फिर कल देखते हैं क्या करना है ठीक है न जैसे share premium का अकाउंट बनाते थे थे शेयर डिसकाउंट का बना दो क्या होगा कि इतनी है जीव जीव बाते सबीं इसे आगी हालाकि मैंने कभी ऐसे ओल्फ मैं ने दीद्र हूं스크। तो share discount hear brought down इदर लख लेना बस इतनी सी बात Com कोई नहीं है share discount में carry-down आ रहा है इदर लिख देना सब्सक्राइब ικά डेंटरըुम नॉर्मD जिंग ऑन रोंग इखेयर देना काइब फीली होंदे पैंप सेल्स है ईक लोगर डिन सब्सक्राइब जालिम ने प्रॉफिट नहीं दिया सारा कुछ दे दिया एते फिरो ही मसला है चलो देखते है एसल डिकलियर्ड ऑफाइनल डिवीडेंड ऑफ दस परसंड विच वास पेड इन दिसंबर फाइनल कैश डिवीडेंड है 20 कितने के बताया नहीं है कोई नहीं अल्ला मालिक है इन्शोरेंस क्लेम के बारे में कुछ कानी बता रहा है कि यह पिछले साल से रिलेट करता है को मशीनरी डिस्ट्रॉई हुई थी जिसकी अगेंस यह यह कहानी थी पता नहीं आप इसका क्या करना होगा आपने घर पे कुछ तो करेंगे आगे 16 तो पढ़ा ही हुए इस साल में उन्होंने एक एसिड बेचा है कास्ट उसकी है 75 विक वैलियू है उसकी 35 यानि आप अक्रिमेटर्शन निकाल सकते हैं इसमें और दोनों अलग-अलग हैं तो अलग-अलग ही ले लीजिएगा करंट पोर्शन ओए होई हो लेजर बनाते हैं ठीक है ना यानि इस करेंट पोर्शन को आपने दो इससे कर लेना है जो इसा इंट्रस्ट वाल है उसको लेजर में ले जाएंगे और जो बाकी है उसको आपने उपर एड़ कर रहे हैं ऐसे है पसा आ जाता है कुछ टेट अदर पेवल इंकलूड एनमाउ लेकिन लेट से आखरी क्लास थी खत्म हो गया कल आप चुटियों पर चले गए और पेपर में यह सवाल आ गया तो कुछ तो करना है ना कि छोड़के आ जाना है बस मुझे बुरा बला क्या कि कुछ ना कुछ करना है ठीक है तो जिन्दगी रही तो इंशालला कलोगी मुला I love it